Hello guys, welcome back again. तो गाइस आज हम स्टडी करने वाले हैं आपके colony या फिर plaque hybridization, ठीक है। और ये हमारा टारगेट सीरीज csir net में हमारा चैप्टर होने वाला है आठवां, या फिर आप इसे बोल सकते हैं लेक्चर 8। और इसमें हम स्टडी करेंगे कि किस तरह से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि किस बैक्टीरिया में आपका जीन है रिकॉम्बिनेंट हो चुका है, कैसे ट्रांसफ़र हो चुका है, ठीक है। तो इसके लिए आपको बेसिक बायोटेक है वो पता होनी चाहिए, ठीक है। बेसिक बायोटेक आप सब पढ़ के आए होंगे। और जो csir net की प्रिपरेशन कर रहा है वो कोई बच्चा तो है नहीं है, आफ्टर एमएससी इतना बेसिक नॉलेज तो सबको होगा ही सही, ठीक है। तो जैसे मैंने कोई बैक, कोई जीन लिया और मेरा कैसा है, चॉइस ऑफ जीन है जिसे मैं किसी अदर ऑर्गेनिज्म या फिर प्लांट में ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ, और मैंने वो ट्रांसफ़र भी कर दिया, लेकिन मुझे कैसे आइडेंटिफाई होगा कि मेरा काम कंप्लीट हो चुका है, that I have transported my choice of gene into that specific target animals और प्लांट। ओके, तो कैसे पता करेंगे, उसके लिए हम टेस्ट करेंगे colony और plaque hybridization. सो आज के बाद कभी तुमसे पूछा जाए कि किस तरह से पता करेंगे तो आप बता सकते हैं कौन सा हाइब्रिडाइजेशन करेंगे, plaque hybridization. और जब भी हाइब्रिडाइजेशन की बात होती है तो यहाँ पे एस पी थ्री और एस पी संकरण नहीं होगा, यहाँ पे होगा एक डीएनए का दूसरे डीएनए से मिलाप, ठीक है, और मिलके क्या बना देंगे, एक डबल स्टैंडर्ड डीएनए। तो सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए किसी अदर ऑर्गेनिज्म से, दूसरा single standard DNA other organism से, दोनों मिलके हाइब्रिड डीएनए बना देते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास में कौन सा है जो मैंने ट्रांसफ़र किया है। अगर मैं पता करना चाहता हूँ कि वो मेरे ऑर्गेनिज्म में, सामने वाले ऑर्गेनिज्म में पहुँचा है कि नहीं, तो मैं क्या करूँगा, उसके लिए एक सिंथेटिक जो कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए का बेस है वो बना के रखूँगा, ठीक है। और यही हम देखने वाले हैं बेसिक प्रोसीजर, ठीक है। ओके, जैसे मान लीजिए, अब यहाँ पे आपको एक बेसिक चीज़ बता देता हूँ मैं। जैसे मेरे पास में एक डीएनए है, ठीक है, और डीएनए में यहाँ पे मेरे पास ये नाइट्रोजन ही क्षार हैं, साइटोसिन है, ग्वानिन है, एडेनिन है और थाइमिन है, ठीक है। अब इसके कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए कौन-कौन से होंगे, कॉम्प्लीमेंट्री जो डीएनए होगा उसमें कौन-कौन से नाइट्रोजनी क्षार आएंगे। जैसे मान लीजिए कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए और इसमें साइटोसिन ग्वानिन के साथ में, ग्वानिन के साथ में साइटोसिन, एडेनिन जुड़ेगा थाइमिन के साथ में और थाइमिन जुड़ेगा एडेनिन के साथ। सिंपल है, लेकिन कई बार बच्चे इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं। हालांकि बहुत बेसिक है, सबको आता होगा, लेकिन देख लेते हैं। जैसे साइटोसिन ग्वानिन के साथ में ट्रिपल बॉन्ड के साथ में और एडेनिन थाइमिन दोनों बाइंड करेंगे डबल बॉन्ड के साथ में। तो ये तो बेसिक है, लेकिन अभी जो बताने वाला हूँ ये थोड़ा और एडवांस हो जाएगा। अब देखिए, डीएनए के दो खंड आपस में एक दूसरे से जुड़ते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा, लेकिन डीएनए के एक ही स्टैंड के दो नाइट्रोजनी क्षार आपस में जुड़ते हैं फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड के द्वारा। कौन सा बॉन्ड? फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड। तो ये जो इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड होगा वो फॉस्फोडाइएस्टर होगा, और इन दोनों डीएनए के सेगमेंट के बीच में जो बॉन्ड होंगे वो कौन से होंगे, हाइड्रोजन बॉन्ड होंगे। It is simple as that. यहाँ पे कंफ्यूज होने वाली कोई बात ही नहीं है। अगर इतना भी कंफ्यूज हो रहे हैं तो आपको लगता है पूरा बेसिक से पढ़ना पड़ेगा। ओके, चलिए अब हम यहाँ पे देखने वाले हैं प्रोसीजर।
तो जैसा कि नाम से पता चल रहा है colony hybridization, इसमें आपकी पूरी colony होगी एक बैक्टीरिया की मोस्टली। और अगर आप बात करें plaque hybridization, तो प्लेक पे कहने का मतलब है फलक, ठीक है, फलक यहाँ पर स्लैब बोल सकते हैं। अगर स्लैब से अगर आप अपने ऑर्गेनिज्म को लेते हैं तो वो plaque hybridization कहलाएगा। बस इतना ही डिफ्रेंशिएट है दोनों में, बाकी प्रोसीजर दोनों में सेम है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास में एक colony ऐसी है, जैसे मान लीजिए ये एक colony है किसी प्लेट में, एगार प्लेट मान लीजिए, इसमें आपकी colony है, ये रही colony, और इसमें हमने रिकॉम्बिनेंट अपना डीएनए भेज दिया है। तो किसी ना किसी डीएनए में हमारा चॉइस ऑफ जीन पड़ा हुआ है, ठीक है। तो हमने क्या किया, इस पे हमने एक नाइट्रोसेलुलोज पेपर डाल दिया, ये डाल दिया, देखो ये डाल दिया हमने, इस तरह से नाइट्रोसेलुलोज पेपर डाल दिया। अब सारी बैक्टीरिया colony किस पे आ गई, नाइट्रोसेलुलोज पेपर पे आ गई, ठीक है। एक तरह से आप इसे बोल सकते हो हमने ब्लॉटिंग की है, ब्लॉटिंग पेपर पे लेते थे हम ऐसे ही, ठीक है, हमारे डीएनए को। तो हमने यहाँ पे ऐसी की है कि हमने हमारी colony को नाइट्रोसेलुलोज पेपर पे ले लिया है। अब क्या हुआ, पूरी बैक्टीरिया की colony किस पे आ गई, नाइट्रोसेलुलोज पेपर पे। ये रहा हमारा बैक्टीरिया। ओके, अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे हम डिटर्जेंट का यूज। और डिटर्जेंट का काम होता है आपके जो बैक्टीरिया है, हमें उस सारा डीएनए का मटेरियल है उसे बाहर निकालना है, तो हम क्या करेंगे, उसकी सेल वॉल को रैप्चर करेंगे। तो सेल वॉल को रैप्चर करने के लिए हम यूज करते हैं डिटर्जेंट। और डिटर्जेंट क्या करेगा, सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन को रैप्चर कर देगा, और आपका जो कैप्सिड में जो अंदर रखा रहता है बैक्टीरिया का डीएनए वो बाहर आ जाता है। तो कैप्सिड ऐसा भी देखा होगा आपने, आ, कैसे भी शेप में हो सकता है। तो इसमें आपके डीएनए रखा हुआ है, तो हमने इसे इसे रैप्चर कर दिया तो आपका डीएनए बाहर आ गया। ओके, अभी कैसा है ये डीएनए, अभी ये डीएनए है डबल स्टैंडर्ड डीएनए, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ पे इसे सिंगल स्टैंडर्ड करना पड़ेगा। तो सिंगल स्टैंडर्ड करने के लिए हम इसके लिए यूज़ करेंगे एल्कलाइन सॉल्यूशन। एल्कलाइन सॉल्यूशन कौन सा सॉल्यूशन, एल्कलाइन, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। हमने डिटर्जेंट लिया, बैक्टीरिया, सारे बैक्टीरिया जो थे colony के, उनकी सेल वॉल सेल मेम्ब्रेन को रैप्चर करके उनके अंदर से डीएनए को निकाल दिया, और डीएनए को सिंगल स्टैंडर्ड करने के लिए हमने वहाँ पे एल्कलाइन सॉल्यूशन डाल दिया है आपके पेपर पे, या फिर उस पेपर को आपने किसी ऐसी प्लेट में रख दिया है जहाँ पे कैसा था, एल्कलाइन सॉल्यूशन ऑलरेडी रखा हुआ था। तो ये दूसरे सेगमेंट में हो जाता है सारा प्रोसीजर, ठीक है। दूसरे सेगमेंट में हमने दो काम कर दिए, डिटर्जेंट का यूज किया है और एल्कलाइन सॉल्यूशन का यूज किया है। ओके, अब हमारे पास में जितने भी डीएनए हैं और रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया की colony के, वो सब कैसे होंगे, सिंगल स्टैंडर्ड होंगे सब। ओके, अब देखिए आपको डीएनए सेगमेंट पता करना है कि मेरा चॉइस ऑफ जीन पहुंचा है कि नहीं, और आपको चॉइस ऑफ जीन का जो सीक्वेंस है, जीनोम सीक्वेंसिंग है, वो आपको ऑलरेडी पता है। तो ये है मेरे पास में जीनोम सीक्वेंस, ग्वानिन, साइटोसिन, आपके पास मान लीजिए ये चॉइस ऑफ जीन आपने भेजा है, ठीक है। तो आप एक सिंथेटिक इसके अपोजिट कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस ऑलरेडी बना के रखेंगे, जिसे आप बोलते हैं कौन सा सिंथेटिक न्यूक्लियोटाइड, यहाँ पर आप जिसे प्रॉब बोलते हैं, सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए होता है जिसमें 15 से 20 न्यूक्लियोटाइड लगे रहते हैं, और वो कैसा होगा, आपकी जो नॉन सीक्वेंस है जीन का उसकी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस होगा। ओके, तो यहाँ पे वो प्रॉब को हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। तो जो अगला प्रोसीजर होगा उसमें क्या किया जाएगा, प्रॉब को ऐड कर दिया जाएगा। तो एडिशन ऑफ प्रॉब हो गया, और प्रॉब मैंने बता दिया है ये सिंथेटिक टारगेट जो आपका जीन है उसके कॉम्प्लीमेंट्री बेस सीक्वेंस से मिलके बना होता है, ठीक है। और जैसे मैंने मेरे पास में चॉइस ऑफ जीन कौन कौन से थे, ये, ये मैंने भेजा था, ठीक है। अब मैं जो प्रॉब बनाऊंगा इसके अपोजिट ही तो बनाऊंगा, तभी तो वो हाइब्रिडाइज करेंगे, तभी मेरे को पता चल पाएगा। तो मैं इसके अपोजिट कौन कौन से बना सकता हूँ, ग्वानिन, साइटोसिन, थाइमिन और एडेनिन, ये वाले सीक ये वाले प्रॉब बनाऊंगा और मैं सभी इनको यहाँ पे एल्कलाइन सॉल्यूशन जो हमने यूज़ किया था वहाँ पे से एडिशनल कर दूंगा, इसे जोड़ दूंगा, वहाँ पे प्रॉब डाल दिए। अब ये करेंगे हाइब्रिडाइज, और हाइब्रिडाइज उस डीएनए के साथ में जाके होंगे प्रोब जो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होंगे, ठीक है। अब जैसे कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएंगे तो यहाँ पे हमने रेडियो लेबल्ड किया हुआ है डीएनए, ठीक है। आ, आप प्रॉब को रेडियो लेबल्ड कर सकते हैं या फिर आपके पास में ऑलरेडी रेडियो लेबल्ड किए हुए सारे डीएनए हो सकते हैं, ठीक है। सारे डीएनए में तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, आप यहाँ पे प्रॉब को रेडियो लेबल्ड कर सकते हैं और प्रॉब को रेडियो लेबल कर देंगे तो आपको ये स्पेसिफाई कर देगा कि ये डीएनए है कैसा है आपका, ये जो colony का डीएनए है, ये जो बैक्टीरिया है कैसा हो गया, रिकॉम्बिनेंट हो गया, इसमें आपके टारगेट जीन पहुंच गया है। तो हम इसे देखेंगे रेडियो लेबल डीएनए को कैसे देखेंगे, ऑटो रेडियोग्राफी से। ये हमने ऑटो रेडियोग्राफी से देखा हुआ है। तो यहाँ पे केवल आपको दो डीएनए ऐसे मिल रहे हैं जो हाइब्रिडाइज हुए हैं। तो यहाँ पे आपको एफिशिएंसी पता चल जाएगी कि बैक्टीरिया colony में थे कितने थे, 20 थे, और 20 में से दो को हुए तो दो टू अपॉन बीस, तो एफिशिएंसी पता चल गई टेन परसेंट एफिशिएंसी आपकी, ठीक है। रिकॉम्बिनेशन की एफिशिएंसी क्या है, टेन परसेंट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिटर्जेंट का यूज हमने क्या किया था, बैक्टीरिया को लाइस करने के लिए, यानी कि उसकी सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन को रैप्चर करने के लिए। एल्कलाई सॉल्यूशन का यूज किया था डीनेचर करने के लिए, यानी कि डबल स्टैंडर्ड डीएनए को सिंगल स्टैंडर्ड में करने के लिए। अब यहाँ पे हमने ये क्यों किया है, क्योंकि हमें हमारे टारगेट जीन जो हमने भेजा था वो हमें पता करना था कि ये हमारे टारगेट उसमें पहुंचाएगी नहीं, टारगेट प्लांट या एनिमल में पहुंचाएगी नहीं। अगर हमारे पास में जैसे ये दो डीएनए मिल गए हैं तो हम इससे अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ पे ये डीएनए पहुंच गया है इन बैक्टीरिया में, ठीक है।
ओके, तो गाइज ये था हमारा सिंपल सा colony hybridization. अगर आप एगार प्लेट पे कर रहे हैं तो, अगर प्लेक या फलकनुमा आकृति पे कर रहे हैं तो वो plaque hybridization होगा, ठीक है। रेडियो लेवल करना ज़रूरी है डीएनए को या फिर प्रोब को, तभी आप पता कर पाएंगे ऑटो रेडियोग्राफी में, ठीक, ठीक है। वहाँ पे क्योंकि, अ, आपका रेडियो लेवल डीएनए होगा वो क्या, क्या होगा, ऑटो रेडियोग्राफी में अलग से स्पेक्ट्रम, अ, क्या करता है, एक्सक्रिएट करता है, जो आप उसे आराम से देख सकते हैं, ठीक है। ओके, आप प्रोब में यूज करेंगे तो अच्छा रहेगा। और हाइब्रिडाइज होने के बाद में अगर आप ऐसी चीज़ यूज करते हैं कि वो हाइब्रिडाइज होने के बाद में, अ, कलरफुल होता है तो वो बहुत अच्छे से ये हाइब्रिडाइजेशन होता है। ओके, तो पूरी colony में से आपने स्पेसिफाई कर दिया है, स्पॉटिफाई कर दिया है कि किस बैक्टीरिया में, किस डीएनए में आपका टारगेट जीन पहुंचा है, ठीक है। तो आपने सिंपल सा एक काम किया है, प्रोब को एडिशन, एडिशनल कर दिया है, प्रोब को जोड़ दिया है। और प्रोब हम कैसे बनाएंगे, सिंथेटिक खुद बनाएंगे, हमने जो जीन भेजा है उसके just opposite complementary nucleotide sequence को लेके। इतना से आपको याद रखना है। डिटर्जेंट और एल्कलाइन सोल्यूशन का यूज आपको पता चल ही गया। ये है आपका colony एंड plaque hybridization, ठीक है। ओके, तो गाइस अगर आपको समझ में नहीं आया तो एक बार वापस से देख लीजिएगा, और I hope guys you will get it. और अगर मैं थोड़ा सा जल्दी में हूँ तो थोड़ा वापस से भी देख सकते हैं, एक दो बार देखेंगे वीडियो को तो आपको ऑलरेडी समझ में आ जाएगा। थैंक्स, मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ।